Hello guys, welcome to the JK Study Online. Guys, मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक important topic, tourist places in Jammu and Kashmir. तो गाइस, जैसे कि आपने टाइटल से ही समझ लिया होगा कि आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे important tourist destinations in Jammu and Jammu region. ठीक है, तो गाइस आपको याद रखना है कि JKSSB के लगभग हर एग्जाम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। JKSSB, JKPSC, SKUAST, SKIM, इन सब के एग्जाम से frequently tourist places in Jammu and, Jammu and Kashmir से क्वेश्चंस आते हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे tourist destinations in Jammu region. तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट जो हैं डेस्टिनेशंस ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट tourist, tourist destination है माता वैष्णो देवी। ठीक है, माता वैष्णो देवी श्राइन। तो आपको याद रखना है कि ये वन ऑफ द ओल्डेस्ट और साथ में मोस्ट पॉपुलर श्राइन है इंडिया का। ये लोकेटेड है त्रिकुटा हिल्स में, लगभग 53,000 फीट पर। ठीक है, और आपको याद रखना है कि ये Reasi district of Jammu and Kashmir में आता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं माता वैष्णो देवी श्राइन से रिलेटेड कि ये त्रिकुटा हिल्स पे है, 53,000 स्क्वायर फीट, अ, फीट की हाइट पर है और रियासी डिस्ट्रिक्ट में है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस ऑलरेडी आ चुके हैं एग्जाम्स में। ठीक है, और आपको क्या याद रखना है कि shrine is thirteen, thirteen kilometre away from the Katra town. जो मेन कटरा टाउन है वहाँ से इसकी ट्रैकिंग जब हम शुरू करते हैं, आजकल ट्रैकिंग तो नहीं रह गई है, आजकल बिल्कुल प्लेन रास्ता है, तो इसका 13 किलोमीटर रास्ता है कटरा से, याद रखना। There are 3 natural pindis representing Mahasaraswati, Mahalakshmi और साथ में महाकाली। याद रखना है कि यहाँ पे 3 पिंडीज हैं जिनको महासरस्वती, महालक्ष्मी और महाकाली के नाम से जाना जाता है। It is the first shrine to have its own disaster force. तो आपको याद रखना है कि माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के अंदर फर्स्ट टाइम एक ऐसा श्राइन बना ये जम्मू एंड कश्मीर का जिसकी अपनी डिजास्टर मैनेजमेंट फोर्स है। ठीक है, कोई भी वहाँ पे डिजास्टर्स या कोई आपदा आ पड़ती है तो वहाँ पे कंट्रोल करने के लिए उसकी अपनी डिजास्टर मैनेजमेंट फोर्स है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर, वो है र-, रघुनाथ टेम्पल। ठीक है, Raghunath temple. The construction of the Raghunath temple complete, complex was started by Maharaja Gulab Singh in 1835। तो आपको याद रखना है कि जो construction of Raghunath temple start हुई थी वो हुई थी महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा 1885 में, लेकिन वो इसको कंप्लीट नहीं कर पाए थे। उन्हीं के आगे सन जिनका नाम था महाराजा रणवीर सिंह, उन्होंने रघुनाथ टेम्पल की जो कंस्ट्रक्शन थी उसको कंप्लीट किया था 1860 में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट है इसी में, the temple consist of 7 shrines and the main shrine is dedicated to Lord Raghunath. तो आपको याद रखना है कि जो रघुनाथ टेम्पल है ये कंसिस्ट है, ये बना हुआ है 7 श्राइन से, जो मेन श्राइन जहाँ पे है उनका नाम है लॉर्ड रघुनाथ, यानी राम जी के नाम पे, ठीक है। तो राम जो थे वो विष्णु के अवतार थे, ये भी आपको याद रखना है। और आपको या, ये भी याद रखना है कि जम्मू एंड कश्मीर का अगर पूछा जाए सबसे बड़ा श्राइन कौन सा है, तो वो है श्राइन सबसे बड़ा टेंपल कौन सा है, तो वो आपको अगर आएगा तो आपने आंसर लिखना है कि Raghunath temple is the largest temple in Jammu and Kashmir, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन पे, वो है बाहू फोर्ट। बाहू फोर्ट आपने विजिट किया ही होगा मैक्सिमम ने। It was originally built by Raja Bahulochan, ठीक है। सबसे पहले आपको याद रखना है कि इसको ओरिजिनली बिल्ड किया था राजा बाहुलोचन ने लगभग तीन हज़ार साल पहले, ठीक है। Three thousand years ago it was built by Raja Bahulochan. उसके बाद इसको रिबिल्ड किया डोगरा रूलर्स ने नाइनटीन सेंचुरी में, ठीक है। Within the fort is a temple dedicated to goddess Mahakali. आपको याद रखना है कि फोर्ट के अंदर ही है महाकाली जी का एक मंदिर जिसको बोलते हैं बाबे वाली माता। ये आइडल जो अंदर मूर्ति आप बोल सकते हो वो लाई गई थी अयोध्या से। ये भी पूछा जा सकता है कि idol was bought from Ayodhya, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर। बाहू फोर्ट में आपको ये भी याद रखना है कि एक पॉपुलर फेयर यहाँ पे होता है जिसका नाम है बाहू मेला, वो इसी फोर्ट एरिया में हर साल मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट। इसके बाद फोर्थ इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। It was a royal residence of erstwhile Dogra kings. The oldest structure here was built in 1824। आपको याद रखना है कि मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स जो था ये रॉयल रेजिडेंस था डोगरा किंग्स का, ठीक है। और ये बिल्ड किया गया था फर्स्ट टाइम 1824 में, ठीक है। This is the oldest structure in Jammu and Kashmir, अगर आप देख सकते हैं, अगर आपने विजिट किया होगा मुबारक मंडी में। अभी इसको रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है क्योंकि इसके बहुत से पार्ट्स जो थे वो डैमेज हो चुके थे। और आपको इसमें क्या पॉइंट याद रखने हैं, the most striking section is Sheesh Mahal, the pink hall now houses the famous Dogra art museum. आपको याद रखना है कि यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो स्ट्राइकिंग सेक्शन है वो है शीश महल, इसी के अंडर। और साथ में इसका पिंक हॉल जो था उसको आजकल कन्वर्ट कर दिया गया है डोगरा आर्ट म्यूजियम में, जो जिसमें बहुत ही richest collection of rare paintings मिलती हैं बसोली, जम्मू और साथ में कांगड़ा स्कूल ऑफ आर्ट की, ठीक है। याद रखना Basohli, Jammu and Kangra school of art की यहाँ पे पेंटिंग्स मिलती हैं डोगरा आर्ट म्यूजियम में, जो कहाँ है, मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स में ही, ठीक है। इसके बाद चलते हैं, एक gold plated bow and arrow of Mughal emperor Shahjahan and hand written manuscripts of Shahnama and Sikandarnama in Persian are among some of the valuable possessions of the museum. आपको याद रखना है कि यहाँ पर एक बाउ आपने देखा ही होगा जो वेपन्स होता था वो गोल्ड प्लेटेड है यहाँ पे, ठीक है, और साथ में एरो भी है, ठीक है, तीर भी है और साथ में बाला भी है, ठीक है। बाबा को अगर हिंदी में बोलते हैं तो बाला, ठीक है। तो ये वेपन्स होते थे जब हम देखते थे किंग्स जब लड़ते थे बैटल्स में, तो ओल्ड टाइम में ये होते थे, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि ये मुगल एम्परर शाहजहाँ के थे और साथ में यहाँ पे मैन्यूस्क्रिप्ट्स भी हैं जो पर्शियन लैंग्वेज में लिखी गई थी शाहनामा और सिकंदरनामा की, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमें डोगरा आर्ट म्यूजियम में देखने को मिलती हैं मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, वो है अमर महल, ठीक है। अमर महल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। It was built in nineteen century by Raja Amar Singh. तो आपको याद रखना है कि ये जो, अ, अमर सिंह पैलेस था इसको बनाया गया था नाइनटीन सेंचुरी में राजा अमर सिंह के द्वारा, ठीक है। This palace was donated to Haritara charitable trust by doctor Karan Singh and converted into museum. इसको भी म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया गया है और साथ में हरितारा चैरिटेबल ट्रस्ट को ये दे दिया गया था डॉक्टर करण सिंह के द्वारा, जो आपने देखा ही होगा इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर हैं अभी, ठीक है। और इनको अगर आप देख सकते होंगे तो रिकवर करके आप इनको देखेंगे तो ये फर्स्ट गवर्नर, अ, गवर्नर या फिर सदर रियासत थे जम्मू एंड कश्मीर के, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। Amar Mahal museum has many exhibits including a golden throne weighting 120 KG। आपको याद रखना है कि यहाँ पे गोल्डन थ्रोन है एक जो 120 केजी वेट है जिसका, ठीक है। तो आप समझ लीजिएगा कि 120 केजी गोल्ड कितने का होता है, वो यहाँ पे है। The suite occupied by the late Maharani Tara Devi, Pahari miniature and Kangra miniature paintings, a library of 25,000 antique books and many rare arts. याद रखना यहाँ पे एक गोल्डन थ्रोन है 120 केजी का, महारानी तारा देवी का यहाँ पे सूट है, पहाड़ी मिनिएचर और कांगड़ा मिनिएचर पेंटिंग्स यहाँ पे, अ, यहाँ पे स्टोर्ड हैं और साथ में लाइब्रेरी है जहाँ पे 25,000 एंटीक बुक्स मिलती हैं जो अपने आप में एक तरह से बोल सकते हैं कि यूनिक है, ठीक है। मैनी रेयर आर्ट्स भी यहाँ पे स्टोर्ड हैं, ठीक है। तो अमर महल के बारे में आई होप आपको जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो समझ आ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, Bhimgarh fort. Bhimgarh fort generally known as Reasi fort is situated in Reasi district of Jammu and Kashmir. तो याद रखना है कि जो भीमगढ़ फोर्ट है इसको रियासी फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है या फिर रियासी फोर्ट को भीमगढ़ फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये दोनों एक ही हैं और ये सिचुएटेड है रियासी डिस्ट्रिक्ट में जम्मू एंड कश्मीर की, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट है the fort was initially constructed by clay but later on the founder of Reasi Maharaja Rishipal Rana constructed it using stone.
स्टार्टिंग में इस फोर्ट को क्ले से बनाया गया था, यानी मिट्टी से बनाया गया था, लेकिन लेटर ऑन इसको बाद में जो रियासी के फाउंडर थे जिनको नाम है महाराजा ऋषिपाल राणा, उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट किया with the help of stones. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट है the renovation of the fort was started by Maharaja Gulab Singh in 1817 AD. याद रखना कि इसकी रेनोवेशन जब ये थोड़ा डैमेज हो चुका था तो रा-, अ, महाराजा गुलाब सिंह ने 1817 में इसको रेनोवेट करवाया था और साथ में ये फोर्ट हैंडओवर कर दिया गया था। फिर इसके बाद Jammu and Kashmir state archaeology department in eighteen, 1989 में। ठीक है, बाद में इसको स्टेट आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है उसको दे दिया गया था 1989 में। ये याद रखना भीमगढ़ फोर्ट के रिलेटेड। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, पीरखो। ठीक है, it is an ancient cave temple in Jammu. याद रखना ये एंशिएंट केव टेम्पल है जम्मू का। It was a naturally formed Shivalingam in the cave and is known as Jamwant cave, as it is believe that the Ramayana character Jamwant meditated in this cave. आपको याद रखना है कि पीरखो जो है यहाँ पे नेचुरली शिवालिंगम जो थे वो निकल गया था। ठीक है, और यहाँ पे, अ, जो अगर आपने रामायणा का एक करेक्टर थे जामवंत, ठीक है, जामवंत अगर आप रिकवर कर सकेंगे तो बालू के रूप में थे जो उन, उनका यहाँ पे उन बताया जाता है कि उन्होंने यहाँ पे मेडिटेशन की थी उस टाइम पे। ठीक है, तो उन्हीं के नाम पे इसका नाम जामवंत केव भी पड़ा था। ठीक है, अभी भी इसको जामवंत केव के नाम से भी जाना जाता है और पीरखो भी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर। ये है अखनूर टाउन। ठीक है, the historic town of Akhnoor is situated on the banks of mighty Chenab river. ये भी आपको एग्जाम्स में पूछा जा सकता है कि Akhnoor is situated on the banks of which river, तो it is situated on the Chenab river. ठीक है, on the bank of Chenab river. The town is associated with the legend of Sohni Mahiwal. तो आपने अगर सोनी महिवाल की जो कथा है वो सुनी होंगी तो वो याद रखना उस टाउन का, अ, जो ये स्टोरीज थी ये अखनूर टाउन से ही एसोसिएटेड थी सोनी महिवाल की। ठीक है, इसके बाद ruins of Indus valley civilization are found here. आपको याद रखना है कि यहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन के भी कुछ अवशेष यहाँ पे मिले थे और साथ में यहाँ पे पास में ही है मांडा, जहाँ पे नियोलिथिक साइट भी देखने को मिली थी। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि ये अखनूर टाउन, टाउन जो है ये हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे नियोलिथिक साइट भी है किसकी, न्यूलिथिक साइट, ठीक है। तो आपको ये भी क्वेश्चंस में बहुत बार पूछा गया है कि कश्मीर में जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूलिथिक साइट थी उसका क्या नाम था, तो याद रखना है कि उसका अभी मुझे याद आया तो मैं आपको बता देता हूँ, वो है गुफ्तराल, ठीक है। बुरजोम और साथ में गुफ्तराल वहाँ की दो इंपॉर्टेंट न्यूलिथिक साइट्स हैं, ठीक है। जब हम कश्मीर की जो इंपॉर्टेंट Tourist Destinations हैं वहाँ पे मैं आपको इसको पूरे क्लियरली बताऊंगा इसके रिलेटेड। चलते हैं अभी अखनूर, अ, टाउन के बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, Nangali Sahib Gurdwara. Nangali Sahib Gurdwara is also known as Jattan da Dera, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि ये अदर नेम्स होते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जट्टां दा डेरा किसको बोला जाता है, तो ये बोला जाता है नंगाली साहिब गुरुद्वारा को, ठीक है। कहाँ पे है? It is situated on the bank of Drungli Nala, ठीक है। कहाँ पे है? द्रुंगली नाला के पास पुंछ डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। याद रखना नंगाली साहिब गुरुद्वारा पुंछ डिस्ट्रिक्ट में है, द्रोंगली नाला के पास, ठीक है। और इसी के साथ आपको ये भी याद रखना है कि the gurdwara was established by Sant Bhai Mela Singh in 1803। याद रखना कि ये जो गुरुद्वारा है इसको कंस्ट्रक्ट किया था संत भाई मेला सिंह जी ने eighteen hundred, eighteen thousand three, eighteen hundred three में, ठीक है। इसके बाद devotees of all religions and faiths visit इस प्लेस। याद रखना यहाँ पे ना सिर्फ सिख लोग बल्कि डिवोटीज फ्रॉम ऑल रिलीजन्स यहाँ पे विजिट करते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Tourist Destination की ओर, ये है शिवखोड़ी एंड बुड्ढा अमरनाथ, ठीक है। Shivkhori is a famous cave shrine devoted to Lord Shiva situated in the Reasi district of Jammu and Kashmir. आपको याद रखना है कि जो शिवखोड़ी है ये डिवोटेड है लॉर्ड शिवा को और ये रियासी डिस्ट्रिक्ट में है। इनको मैं सेपरेटली भी बता सकता था लेकिन मैंने यहाँ पे इनको एक साथ किया है क्योंकि ये पास-पास में ही है, ठीक है। रियासी डिस्ट्रिक्ट से अगर आप सीधा, अगर यहाँ से अखनूर से सीधा जाएंगे, अ, रजौरी से होते हुए, तो रजौरी से बहुत पहले ही अगर आप पहुँचेंगे चौकी चौरा, चौकी चौरा से थोड़ा सा आगे ही है, अगर आपने विज़िट किया होगा तो वहाँ से ही इसका रास्ता निकलता है शिवखोड़ी का। उसी रोड पे आगे बुड्ढा अमरनाथ भी है, वो है पुंछ डिस्ट्रिक्ट में। बुड्ढा अमरनाथ का आपको याद रखना है कि Buddha Amarnath is an ancient temple of Lord Shiva on the left bank of Pulsata stream in Poonch district, ठीक है। बुड्ढा अमरनाथ जो है ये एंशिएंट टेम्पल है, लॉर्ड शिवा को ही डेडिकेटेड है, left bank of Pulsata stream पर है पुंछ डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और आपको याद रखना है जो शिवखोड़ी है तो ये मुगल रोड से रास्ता निकलता है इसका, ठीक है। अगर आपने देखा होगा बनिहाल रोड से भी है श्रीनगर जाने का रास्ता, मुगल रोड से भी रास्ता निकलता है जो मिलता है जाके आगे श्रीनगर में मिलता है वो भी, ठीक है, बाय पुंछ और रजौरी, ठीक है। उसी में एक पीछे जगह है सुंदरबनी, वहाँ से एक रास्ता जो है वो निकल जाता है शिवखोड़ी की ओर। अगर आपने वहाँ पे विजिट करना होगा तो आप कर सकते हैं, मे बी बहुतों ने वहाँ पे विजिट किया होगा, ठीक है। चलते हैं next important, uh, important tourist destination की ओर, जसरोटा। तो जसरोटा कहाँ पे है, तो याद रखना जसरोटा जो है ये है उधम, आपने अगर विजिट किया होगा कठुआ में, और ये फाउंड किया था राजा जसदेव जी ने, ठीक है। कब किया था? 1019 एडी में। The state comprise vast territory from present Hiranagar to Ravi river, ठीक है। अभी का अगर देखा जाए तो जसरोटा जो रीजन है ये presently Hiranagar to Ravi river के बीच में जो टेरिटरी है वहाँ जो रीजन है उसको जसरोटा कहा जाता है। तो ये आपको एक पॉइंट और याद रखना है कि Jasrotas ruled the state up to 1834 AD when it was given to Raja Hari Singh as a jagir. आपको याद रखना है कि यहाँ पे जसरोटास जो थे, जसरोटा किंग जो थे वो रूल करते थे 1834 एडी तक, ठीक है। फिर उसके बाद ये दे दिया गया महाराजा हरि सिंह को एज ए जागीर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, वो है Lakhanpur. Lakhanpur is called as the gateway of Jammu and Kashmir, ठीक है। लखनपुर जो है वो है gateway of Jammu and Kashmir. अगर, अगर आपने देखा ही होगा, जैसे ही जम्मू कश्मीर में एंटर करते हैं हम पंजाब से, तो लखनऊ, लखनऊ नहीं, लखनपुर जो है वहाँ से ही आपको एंटर, एंट्री पॉइंट है, वहाँ से सिक्योरिटी चेक होते हैं बहुत से, वहाँ पे आपने देखे होंगे। तो वही जो रीजन है या फिर बोल सकते हैं प्लेस है, वही ये लखनपुर के बारे में बताया गया है। The state was carved out of the erstwhile state by the close of thirteen century. आपको याद रखना है कि जो ये यहाँ से अलग हुआ था लखनपुर से जम्मू एंड कश्मीर, वो थर्टीन सेंचुरी में हुआ था। It has been mention as Theen state in some references. उन्होंने बोला है कि इस रीजन को थीन स्टेट के नाम से भी मेंशन किया गया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, वो है Mansar lake. Mansar lake it is situated about 62 kilometres from Jammu. याद रखना ये 62 किलोमीटर्स अवे है जम्मू से, और boat facilities are available here, ठीक है। यहाँ पे बोस, बोट फैसिलिटीज़ भी अगर आपने विजिट किया होगा तो बोटिंग भी कर सकते हैं यहाँ पे। और every year round Baisakhi a food and craft festival is organise here by the J and K tourism department. याद रखना कि Jammu and Kashmir tourism department यहाँ पे बैसाखी में एक फूड एंड क्राफ्ट फेस्टिवल जो है वो ऑर्गेनाइज करता है मानसर लेक के बैंक्स पर, ठीक है। अगर आपने विजिट किया होगा उस टाइम पे तो आपको वो, जो फूड एंड क्राफ्ट मिला होता है तो आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम सीधा इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन पटनी टॉप की ओर। Patnitop is the most most popular tourist spot situated at 2024 metres above sea level on national highway one A on the Shivalik belt of the Himalayas. आपको याद रखना है कि जो पटनी टॉप है ये बहुत इंपॉर्टेंट टूरिस्ट स्पॉट है जम्मू एंड कश्मीर का, और साथ में ये सिचुएटेड है लगभग 2024 मीटर्स हाइट पर फ्रॉम सी लेवल, और ये नेशनल हाईवे वन ए पर आता है, ठीक है। अगर आपने नेशनल हाईवे वन ए पर देखा होगा उसी पर ये जो पटनी टॉप है ये सिचुएटेड है। और ये शिवालिक बेल्ट, अगर आपने देखा होगा शिवालिक माउंटेन्स, तो उसी बेल्ट पर है हिमालयाज़ की, ठीक है। तो चलते हैं इसके अदर पॉइंट की ओर कि it is having thick wooded forest of deodar trees and is the best developed tourist centre of Jammu and region. उन्होंने आपको बताया है कि यहाँ पे आपको देवदार ट्रीज़ जो हैं वो देखने को मिलते हैं, जिसकी बहुत सी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं। अगर देखा जाए ये ऐसा वुड होता है जो इवन आप वाटर्स में भी यूज़ कर सकते हो। इवन आपने देखा होगा कि इससे जो बोट्स हैं वो बनती हैं शिकाराज में। अगर आपने कश्मीर में देखा होगा डल लेक पर, वो कौन सी ट्री की बनती हैं? देवदार की, क्योंकि ये इवन वाटर को भी सर्वाइव कर लेता है, इसमें कुछ भी जो खराबी है वो नहीं पड़ती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, अभी आपने अगर किसी ने भी होम कंस्ट्रक्ट किया होगा तो ये देवदार ट्रीज़ जो इसकी वुड होती है उसको देखा होगा, सबसे कॉस्टली अभी वुड है ये, ठीक है। आपको और इम्पोर्टेंट क्या याद रखना है कि ये अभी जम्मू एंड कश्मीर का सबसे ज़्यादा डेयरी डेवलप्ड टूरिस्ट सेंटर है, ठीक है। During winters Patnitop receives heavy snowfall, तो यहाँ पे हैवी स्नोफॉल्स भी देखने को मिलता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हाइट पर है अबव सी लेवल, ठीक है, अगर देखा जाए तो। फिर इसके इसके बाद इंपॉर्टेंट जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है वो है रणवीरेश्वर टेंपल, जो आपने अगर ओल्ड सिटी जम्मू एंड जम्मू में विजिट किया होगा तो आपको देखने को मिला होगा। शालामार से थोड़ा सा ही ऊपर है सेक्रेटरीट, अगर आपने विजिट किया होगा सेक्रेटरीट से और साथ में शालामार रोड के बीच में ही सामने आपको दिखेगा रणवीरेश्वर टेम्पल, ठीक है। तो it is a well known Shiva temple of Jammu built by Maharaja Ranveer Singh in 1863। आपको याद रखना है कि ये शिव टेम्पल है जो बिल्ट किया था महाराजा रणवीर सिंह ने 1863 में, और साथ में it is the biggest Shiva temple in North India. अगर आपको पूछा जाएगा कि which is the biggest Shiv temple in North India, तो याद रखना है कि ये है रणवीरेश्वर टेम्पल। इसमें शिवलिंगम जो है उसकी हाइट लगभग है फ्रॉम ग्राउंड अगर देखा जाए तो लगभग हाइट उसकी होगी नाइन फीट, ठीक है। आप खुद सोच सकते हैं कि nine feet height of Shivalingam. फिर आगे है in this temple there are large number of Shivalingam where the central lingam is seven and half feet height, ठीक है। एग्जैक्टली इन्होंने बताया हुआ है कि इसकी जो हाइट है वो है seven and half feet height, क्योंकि ग्राउंड से ये थोड़ा ऊपर उठा हुआ है। अगर आपने यहाँ पे विजिट किया होगा फ्रॉम द ग्राउंड लेवल इसकी हाइट अगर पूछी जाएगी तो वो नाइन फीट है, लेकिन अगर पूरी शिवलिंगम की अगर पूछी जाएगी तो वो है सेवन एंड हाफ फीट, ठीक है, साढ़े साढ़े सात फीट। तो चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, ये है Thana Mandi. It is the most important historical place from the time of Mughals. Even Mughals के टाइम से ये एक इम्पोर्टेंट हिस्टोरिकल प्लेस रही है। Who used to stay here during their journey from Delhi to Kashmir and vice versa. उन्होंने बोला है जब भी मुगल्स दिल्ली टू श्रीनगर या फिर कश्मीर विजिट करते थे या फिर कश्मीर टू दिल्ली विजिट कर रहे थे, करते थे, इसी जर्नी में वो यहाँ पे क्या करते थे, स्टे करते थे, यहाँ पे रुकते थे, ठीक है। The climate of this place is very charming and is famous for its artistic wooden products. उन्होंने यहाँ पे ये भी बताया है कि थाना मंडी का जो क्लाइमेट है ये बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव होता था और यहाँ पे वो अक्सर स्टे करते थे और यहाँ पे आपको आर्टिस्टिक फूड प्रोडक्ट्स जो हैं वो भी देखने को मिलते हैं थाना मंडी में। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर, वो है शाहदरा शरीफ, ठीक है। तो शाहदरा शरीफ के बारे में अगर आपको पता होगा तो the famous shrine of Baba Ghulam Shah popularly known as Shahdara Sharif about 30 kilometer from Rajouri is it is a symbol of brotherhood as people from all religions used to visit here. आपको याद रखना है जो शाहदरा शरीफ है ये बाबा गुलाम शाह के नाम से भी इस श्राइन को जाना जाता है। इवन ये आपको अगर पूछा जाए किस डिस्ट्रिक्ट में है तो ये रजौरी में है। मेन रजौरी से ये थर्टी किलोमीटर मीटर्स अवे है, लेकिन ये रजौरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही आता है। और आपको ये भी याद रखना है इसके रिगार्डिंग कि ये है सिंबल ऑफ ब्रदरहुड, क्योंकि ऑल रिलीजन फेथ्स के लोग यहाँ पे विजिट करते हैं, ठीक है। शाहदरा शरीफ के बारे में अगर आपको पता होगा तो आपको एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ कि बाबा गुलाम शाह यूनिवर्सिटी भी जो है वो इन्हीं के नाम पे यहाँ पे एस्टेब्लिश की गई है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन की ओर। ये हमारी लास्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन होगी आज की। इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे कश्मीर वैली की। तो ये है Bhaderwah. Bhaderwah valley is predominantly a mountainous town situated above 80 kilometres from Batote in district Doda. आपको याद रखना है कि ये लगभग 80 किलोमीटर अवे है कहाँ से, डोडा से, from Batote in district Doda. तो ये लगभग 80 किलोमीटर अवे है बटोत से। और ये अगर पूछा जाएगा कि ये किस किस डिस्ट्रिक्ट में है भद्रवाह, तो वो है डोडा डिस्ट्रिक्ट में। और ये बटोत से 80 किलोमीटर अवे है, माउंटेनियस टाउन है, बहुत हाइट पर है ये भी। तो यहाँ पे भी आपको जो स्नोफॉल और साथ में एक प्लीजेंट इन्वायरमेंट देखने को मिलता है। इसी जो भद्रवाह है इसी को छोटा कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। The town is endowed with breathtaking natural beauty and is popularly known as mini Kashmir, ठीक है। जो भी मैंने आपको बताया इसको छोटा कश्मीर या मिनी कश्मीर के नाम से जाना जाता है। नेचुरल ब्यूटी के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It has been developed as a summer resort for visitors. उन्होंने बोला है कि ये इसको डेवलप्ड अभी भी किया जा रहा है, अभी तरह से ये फुली डेवलप नहीं है, लेकिन अभी भी मैंने यहाँ पे विजिट किया था तो इसको अभी डेवलप किया जा रहा है as summer resort for visitors. जो भी विजिटर यहाँ पे आएंगे उनके लिए समर रिजॉर्ट यहाँ पे एज ए समर रिजॉर्ट इसको जो है डेवलप किया जा रहा है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे समर सीजन में भी एक प्लीजेंट इन्वायरमेंट यहाँ बोल सकते हैं, टेम्परेचर यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप बिल्कुल तैयार रहना। विद इन टू डेज़ मैं इसको कंप्लीट करके आपके पास ले आऊँगा, tourist destination in Kashmir valley, ठीक है। अभी इस वीडियो में इतना ही, चलते हैं। Thank you guys. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा और साथ में शेयर भी कीजिएगा। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि इन फ्यूचर हमारी तरफ से कोई भी वीडियो आए तो आप उसको असेस कर पाओ सबसे पहले। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद।